तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। तो दोस्तों पहले क्या है ना कि कनाडा जाने के लिए जो क्रेज था ना वो आजकल राजस्थान में इटली जाने को लेकर है। तो ज़्यादातर लोगों के कमेंट मुझे यही आ रहे हैं कि भाई क्या हमें इटली जाने के बाद कितनी सैलरी मिलेगी नए नए लोगों को, या कितना उसमें से रूम का किराया लग जाता है, कितना खाने का खर्चा आ जाता है और कुल मिलाकर कितने पैसे बच जाते हैं, और हम जो नए लोग आ रहे हैं उनको काम क्या मिलता है, क्या वो काम कठिन है या आसान होता है। तो इन सारी बातों पर आज हमारा ये वीडियो होने वाला है। तो भाई देखो, सबसे पहले तो जो ज़्यादातर लोग यहाँ इटली आ रहे हैं या इटली के कागज़ लगवाए हैं उनमें चूरू जिला हमारा राजस्थान से और नागौर और सीकर से काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो मुझे इंस्टाग्राम पे भी कमेंट कर रहे हैं और यूट्यूब पे भी कमेंट कर रहे हैं। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि सबसे पहली बात आपको क्या करनी है कि भाई आपको पूरी बात करके आनी है, क्योंकि रात को ही मेरे को एक मतलब बंदे का फोन आया था, वो शायद सीकर साइड का था, तो वो बता रहा था कि भाई आज पाँच महीने हो गए हमारे कागज ही नहीं कंप्लीट हो रही हैं। तो आप क्या है ना कि बात करके इतनी आते हैं कि भाई या तो हमें कागज दिला देना या हमें काम की कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर हमारे जानकार है, मिल जाएगा। लेकिन आप का, काम की भी बात पूरी करके नहीं आते कि भाई कितने दिनों में हमें वहां पर जाने के बाद काम मिल जाएगा। तो भाई कहने का मतलब आप जो लोग इटली आ रहे हैं ना, अपनी पूरी, चाहे वो कागज की बात हो, चाहे वो पैसे की बात हो, चाहे वो डॉक्यूमेंट की बात हो, क्योंकि पांच पांच सात सात कईयों की तो वीजा खत्म हो गई है यहाँ इटली में और अभी तक उनको परफुतरा में अपॉइंटमेंट ही नहीं मिला है। काफी ज्यादा लोगों के कमेंट ये भी आ रहे हैं कि भाई मुझे काम लगा दो, मेरा एजेंट काम नहीं लगा रहा है, या हम इतनी बात करके आए थे कि भाई हमें डॉक्यूमेंट बनवा देना, काम हम अपना देख लेंगे। लेकिन क्या है ना कि जब तक आपके यहाँ पर इटली में पूरे डॉक्यूमेंट नहीं मिल बनते हैं ना, तब तक आप अच्छा सा काम यहाँ पर इटली में नहीं ढूंढ पाते हैं। तो जिस भी आप सोर्स से हैं, italian के सोर्स से हैं, आपका डॉक्यूमेंट का पूरा काम हो गया तो आप एक अच्छा सा यहाँ पर जॉब भी पा सकते हैं और अच्छी तनख्वाह भी। लेकिन यदि आपके पूरे डॉक्यूमेंट नहीं है तो फिर आपको बहुत ज्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम होती है। और हाँ भाई, वीडियो पूरा देखना, क्योंकि आप यदि इतने पैसे लगाकर यहाँ इटली आ रहे हैं तो आपको पूरी जानकारी होनी जरूरी है, क्योंकि यदि आपको पूरी जानकारी नहीं मिलती है ना तो फिर आप लोगों से पूछते हैं कि भाई ये क्या हो गया हमारे साथ, या आपको यहाँ आने के बाद पूरा पता चलता है। तो मेरी देखो कोशिश यही रहती है कि आपको पूरी जानकारी बताऊं, ताकि यहाँ आने के बाद कम से कम आपको ये रिग्रेट ना रहे या पछतावा ना हो कि भाई यार क्या हो गया ये। तो भाई आप इटली आना देखो कोई बुरी बात नहीं है, या मेरे हिसाब से मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आने के बाद लोग पैसे नहीं कमा पाते हैं, पैसे कमाते हैं तभी तो हम यहाँ पर बैठे हैं ना। लेकिन यदि आप पूरी बात नहीं करके आते हैं तो यहाँ पर भाई बहुत ज्यादा कई लोगों के साथ प्रॉब्लम हो जाती है। अब आते हैं भाई अपने पॉइंट पे कि भाई जो लोग नए आ रहे हैं ना इटली में, उनको कितनी सैलरी मिलती है। तो देखो भाई इटली के दो भाग हैं, एक तो है नॉर्थ का साइड है और एक है साउथ का। साउथ में आता है लेचे, नापोली, ये साइड आती है, और नॉर्थ में आती है ये पादुआ, मिलान, रोम शहर आपने सुना होगा। तो भाई ये जो ऊपर वाली साइड है ना और नीचे वाली साइड है, इसमें तनख्वाह का बहुत ज्यादा अंतर है, बहुत मतलब कम से कम 300-400 यूरो का तो आराम से अंतर है। तो जो नीचे वाली साइड है ना, लेचे में आ रही है, वहां पर क्या है ना कि ज्यादातर डॉक्यूमेंट वहां पर ही खुलते हैं और ज्यादातर एजेंट भी वहां पर ही आपको बुलाते हैं। तो भाई कहने का मतलब वहां पर जो काम होते हैं ना वो एग्रीकल्चर के हो गए या छोटे इस्ताला, जिसमें जिसको बोलते हैं, जहाँ पर गायों भैंसों का काम होता है और छोटे रेस्टोरेंटों का काम होता है, तो वहां पर ऐसे काम मिलते हैं। और वहां पर जो तनख्वाह है ना नए लोगों की, वो होती है कहीं ना कहीं छह सौ यूरो से लेकर नौ सौ यूरो तक। मैं आम मतलब एकदम तनख्वाह की बात कर रहा हूँ। ऐसे तो वहां पर भी कई लोग हैं जो दो हज़ार तक कमा पाते हैं, लेकिन वो पुराने लोग हैं, उनको भाषा आती है, उनको काम आता है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ आप नए लोगों की, जो नए लोग आ रहे हैं ना, उनको वहां पर कम से कम छह सौ, सात सौ, आठ सौ, आठ सौ यूरो तक आराम से तनख्वाह मिल जाती है। अब बात करते हैं यही तनख्वाह ऊपर वाली नॉर्थ वाली साइड, तो भाई नॉर्थ वाली साइड में क्या है ना कि फैक्ट्रियां वगैरह है, टूरिज्म ज़्यादा है, यहाँ पर फैशन ज़्यादा है, और यहाँ पर जो एग्रीकल्चर का भी काम है ना उसमें भी अच्छी खासी तनख्वाह मिलती है। तो नॉर्थ वाली साइड में आप यदि नए भी है ना तो आपको बारह सौ से लेकर पंद्रह सौ यूरो तक आराम से मिल जाते हैं। अब भाई बात करते हैं कि नॉर्थ वाली साइड में डॉक्यूमेंट, देखो पूरे आपके डॉक्यूमेंट होंगे तो ही नॉर्थ वाली साइड में आपको काम मिल सकता है, अन्यथा आपको यदि आपके पास डॉक्यूमेंट पूरे नहीं है तो इस साइड में काम मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और नीचे साइड में क्या है ना कि नीचे वाली साइड में डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं भी है तो कई लोग हैं ऐसे या कई मालिक ऐसे हैं जो आपको रख लेते हैं। तो भाई ये तो हो गया तनख्वाह का डिफरेंस कि वहां पर आठ सौ नौ सौ यूरो तक मिलती है और यहाँ पर पंद्रह सौ यूरो तक आपको आराम से मिल जाते हैं। अब बात करते हैं कि भाई उसमें से रूम खर्चा और ये जो खाने का खर्चा है वो कितना लग जाता है। तो भाई यदि नीचे वाली साइड में आप आ रहे हैं ना तो वहां पर देखो थोड़ा सस्ता है, क्योंकि जहां पर तनख्वाह कम मिलेगी वहां पर खर्चा भी कम होगा या थोड़ी मतलब जो रेट है वो थोड़ी सी लो होगी। तो वहां पर जो आपका खर्चा है ना, रूम खर्चा और खाने का खर्चा, वो दो सौ यूरो तक आराम से पूरा महीना मतलब चल जाता है। लेकिन यही यदि ऊपर वाली साइड की बात करें तो आपके पाँच सौ यूरो से लेके छह सौ यूरो तक खाने और ये रूम के लग जाते हैं। तो कहने का मतलब वहां पर कुल मिला के आपके छह सौ यूरो तक आराम से बच जाते हैं और इस साइड में आपके आठ सौ नौ सौ यूरो तक आराम से बच जाते हैं। कहने का मतलब दो सौ तीन सौ यूरो का डिफरेंस है। जो नीचे वाली साइड है ना, नीचे साइड या नापोली, वहां पर क्या है ना कि एकदम मौसम है ना गाँव के जैसा रहता है और एकदम आपको फील ही नहीं होगा कि भाई इटली आई है, एकदम मतलब गाँव के जैसा माहौल रहता है। लेकिन ये ऊपर वाली नॉर्थ साइड है ना, इसमें भाई बहुत ज्यादा ठंड रहती है और बर्फ तो पड़ती ही रहती है और सर्दियों में तो इतनी ज्यादा यहाँ पर बारिश होती है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा मतलब जीवन है ना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन लेचे में आप यदि आओगे ना तो आपको पता चलेगा कि भाई एकदम गाँव के जैसा के जैसा ही है। और वहां पर जो ये सिस्टम तो आपको बता ही दिया कि भाई काम ये है एग्रीकल्चर का, इस्ताला का और छोटे रेस्टोरेंटों का, और ये तनख्वाह का डिफरेंस है, इतना पैसा आपके खाने के या रूम के लग जाएंगे और यहाँ पर ये ये डिफरेंस है। तो कहने का मतलब भाई तनख्वाह और सारा कुछ डिफरेंस नॉर्थ और साउथ में बहुत ज्यादा है। यदि आप इटली आ गए हैं और आपके पूरे डॉक्यूमेंट बन गए तो आप कोशिश करना कि भाई नॉर्थ वाली साइड में कहीं फैक्ट्री या, या मतलब एग्रीकल्चर कहीं भी आप जाएं तो यहाँ पर ही आप सेट होने की कोशिश करें, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी देखो तनख्वाह ज्यादा है और यदि आप इटली आए तो ज्यादा पैसा कमाने में कोई हर्ज नहीं है। और आप में से ज्यादातर लोग कमेंट करके ये भी पूछ रहे हैं कि भाई इटली के कागज कैसे लगते हैं और कब खुलने वाले हैं। एक तो भाई देखो दिसंबर में ये कागज है ना वो भरे जा चुके हैं, अभी दो दिसंबर, चार दिसंबर और बारह दिसंबर को। और अब जो आगे कागज कब खुलने वाले हैं, तो भाई आगे दो हज़ार चौबीस में फरवरी में कागज खुलने वाले हैं। यदि आप कोई भी अपने कागज लगाना चाहते हैं तो फरवरी दो हज़ार चौबीस में आप लगा सकते हैं और लीगल कार्रवाई से यहाँ पर आ सकते हैं लीगल डॉक्यूमेंट लेकर। और मेरी तो देखो आपको पर्सनल राय यही है सब भाई लोगों को कि भाई आप पूरे डॉक्यूमेंट और पूरी बातचीत करके आए, क्योंकि आपके पास यदि डॉक्यूमेंट पूरे है ना तो आप यहाँ आने के बाद आपको कम परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, नहीं तो आपके दिमाग में यही टेंशन बनी रहेगी कि भाई हमारे पास तो डॉक्यूमेंट ही नहीं है। और यदि आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं होते हैं ना तो फिर आपको भाई अच्छा सा काम भी मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो कहने का मतलब आप अपनी पूरी बातचीत पूरे डॉक्यूमेंट के साथ आएं और, और भी आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं कि भाई हमें इस बारे में बताओ, मैं आपको जरूर बताऊंगा। आप बस मुझे एजेंट ना समझे, क्योंकि मैं आप लोगों की हेल्प के लिए जब भी मुझे ड्यूटी से टाइम मिलता है तो वीडियो बनाता हूं, मैं कोई एजेंट नहीं हूं। तो आप मुझे प्लीज वीजा का ना बोले, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग है ना वो यही बोलते हैं भाई मुझे भी बुला ले, यार काश बुला पाता तो मैं सारे लोगों को बुला लेता। लेकिन यार ऐसी बात नहीं है, यहाँ पर लीगल कार्रवाई होती है, लीगल डॉक्यूमेंटों के साथ यहाँ पर इटली आना पड़ता है। तो आशा करता हूँ कि आप मोटा मोटी समझ गए होंगे। फिर भी आपके कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट करके इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं और यूट्यूब पे भी कमेंट कर सकते हैं। चलो दोस्तों आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के आप यदि चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं नए नए वीडियो आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेशन के बनाता रहता हूँ। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए राम राम जी।